18 जून बड़ा शुक्रवार, मासिक दुर्गा अष्टमी। घर के दरवाजे से फेंक दें यह एक चीज, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता। धन की देवी माँ लक्ष्मी करेंगी धन वर्षा। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की अष्टमी 18 जून दिन शुक्रवार को है। यह मासिक दुर्गा अष्टमी है। इस दिन माँ दुर्गा की पूजा करने से मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। इस बार दुर्गा अष्टमी शुक्रवार के दिन है। शुक्रवारी दुर्गा अष्टमी का विशेष महत्व होता है। इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करने से माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों की धन संबंधी सभी समस्याएं दूर करती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको शुक्रवार और दुर्गा अष्टमी के इस शुभ संयोग पर करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। जिन लोगों पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है उन्हें जीवन में किसी भी चीज के लिए दूसरों के सामने मोहताज नहीं होना पड़ता। वैसे तो माँ लक्ष्मी की पूजा रोज ही की जाती है, लेकिन देवी आराधना के लिए शुक्रवार का दिन सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि शुक्रवार का दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी जी को ही समर्पित होता है। कहते हैं कि जो व्यक्ति शुक्रवार के दिन श्रद्धा भाव से देवी लक्ष्मी की पूजा करता है, देवी लक्ष्मी उस व्यक्ति पर अपार कृपा बरसाती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने का एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और धन संबंधी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। दोस्तों, शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। माँ लक्ष्मी का पूजन करने के लिए स्नान करके स्वच्छ लाल रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद मंदिर की सफाई करें। फिर आप माँ लक्ष्मी जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और माँ लक्ष्मी जी को कुमकुम से तिलक करें। आज के दिन हो सके तो माँ लक्ष्मी जी को लाल रंग का पुष्प अवश्य ही अर्पित करें। वैसे माँ लक्ष्मी जी को कमल का पुष्प अति प्रिय है, लेकिन कमल का पुष्प हर जगह उपलब्ध नहीं होता, इसलिए आप लाल रंग का पुष्प माँ लक्ष्मी जी को अर्पित करें।
maa laxmi जी को कमल का पुष्प और कमल के पुष्प की, कमल के पेड़ की हर चीजें बहुत पसंद हैं। इसलिए आज के दिन आप maa laxmi जी को हो सके तो मखाने की खीर बनाकर उसका भोग अवश्य ही लगाएं। यह नियम आप प्रति शुक्रवार का बना सकते हैं और हर शुक्रवार को आप maa laxmi जी को मखाने की खीर का भोग लगाएं। मखाने की खीर नहीं बना सकते तो आप मखाने का maa laxmi जी को भोग लगाएं। ऐसा करने से maa laxmi जी की कृपा प्राप्त होती है। maa laxmi का पूजन करने के पश्चात आपने maa laxmi को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। इस तरह प्रति शुक्रवार maa laxmi का पूजन करने से maa laxmi की कृपा सदैव बनी रहती है। दोस्तों, अगर आपके घर में धन का व्यर्थ खर्च होता है, धन आता है लेकिन बेकार की चीजों में खर्च हो जाता है, या फिर व्यापार में मंदी चल रही है, या नौकरी अच्छी नहीं मिल पा रही है, या धन संबंधी कोई भी समस्या आपके घर में चल रही है, या आपके ऊपर बहुत सारा कर्जा है, तो इन सभी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए आप शुक्रवार की शाम को करें ये आसान सा उपाय। दोस्तों, यह उपाय आपको थोड़े से काले तिल से करना है। उपाय करने के लिए शुक्रवार की संध्या काल या रात्रि के समय आप maa laxmi के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं। maa laxmi जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। इसके बाद आप भगवान श्री गणेश और maa laxmi की आरती करें। आरती करने से पहले आप एक पात्र में थोड़े से काले तिल रखकर मंदिर में रख दें। पूजन करने के पश्चात आप maa laxmi जी को प्रणाम करें और आपकी जो भी धन संबंधी समस्या है वह maa laxmi जी के समक्ष रखें और अपनी सभी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात आप maa laxmi जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम श्री श्रीये नमः, ओम श्री श्रीये नमः। इस मंत्र का दोस्तों आपको 108 बार जाप करना है। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप अपने मंदिर के सामने खड़े हो जाएं और मंदिर में जो काले तिल हैं उन्हें आप उठा लें। अब इन तिल को आप अपने सिर पर से 7 बार बारें, यानी कि इन तिल को आपको अपने सिर पर क्लॉकवाइज घुमाना है। क्लॉकवाइज जैसे कि घड़ी की सुइयां घूमती हैं, इसी तरह आपको दाएं से बाएं, राइट से लेफ्ट की तरफ इन तिलों को अपने सिर पर 7 बार घुमाना है। दोस्तों, अगर आपके परिवार के बाकी सदस्य भी यह उपाय करना चाहते हैं तो आप यह तिल अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर से सात-सात बार उतारें। सबके ऊपर से उतारने के बाद अंत में आप अपने सिर पर से यह तिल 7 बार उतारें। तिल उतारने के बाद आप यह तिल लेकर अपने घर के मुख्य द्वार से बाहर चले जाएं और उत्तर दिशा की तरफ यानी कि नॉर्थ की तरफ कमर करके खड़े हो जाएं। आप चाहें तो अपनी छत पर से भी यह उपाय कर सकते हैं।
नॉर्थ की तरफ कमर करके खड़े होने के बाद आपको यह तिल अपने सिर पर से पीछे की तरफ नॉर्थ दिशा की तरफ फेंक देने हैं। ध्यान रखें, यह तिल आपको अपने सिर पर से पीछे की तरफ इस तरह फेंकने हैं कि यह तिल आपके सिर पर ना गिरे। अगर आप अपनी छत पर या बालकनी में खड़े होकर यह उपाय कर रहे हैं तो ध्यान रखें यह तिल आपकी छत पर या बालकनी में ना गिरे। आपको यह अपनी छत या बालकनी से नीचे की तरफ फेंकने हैं और यह भी ध्यान रखना है कि आपकी कमर नॉर्थ की तरफ होनी चाहिए। तिल फेंकने के पश्चात आप सीधे अपने घर आ जाएं और पीछे मुड़कर ना देखें। दोस्तों, अगर आपके घर गंगा जल है तो अपने ऊपर थोड़ा गंगा जल का छिड़काव भी अवश्य ही कर लें। यह भी ध्यान रखें, जब आप यह तिल उतारें या फिर तिल फेंकें, इन सभी टाइम आपको ओम श्री श्री नमः मंत्र का जाप करते रहना है। दोस्तों, इस उपाय को करने से धन पर लगी रुकावट हट जाती है। धन प्राप्ति के मार्ग में जो भी रुकावट होती है वह दूर हो जाती है। अगर आपके धन पर किसी की बुरी नजर लगी है या फिर कोई रोक टोक लगी है तो वह भी हट जाएगी। आपके व्यापार में किसी की बुरी नजर की वजह से मंदी चल रही है तो वह भी दूर हो जाएगी और व्यापार अच्छा चलने लगेगा। धन की हानि नहीं होगी। माँ लक्ष्मी जी की कृपा से धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलेंगे और माँ लक्ष्मी की कृपा से धन संबंधी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं। दोस्तों, इस उपाय को करते समय स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। यह उपाय आप स्नान करने के पश्चात ही करें। पीरियड के दौरान महिलाएं यह उपाय ना करें और अगर किसी महिला को पीरियड हो रहा हो तो उनके ऊपर से भी आप यह तिल ना उतारें। दोस्तों, इस उपाय के लाभ शीघ्र ही देखने को मिलते हैं। दोस्तों, शुक्रवार की शाम को घर में शंख बजाना भी शुभ माना जाता है। इससे घर में देवी जी का आगमन होता है। इससे तरक्की के रास्ते खुलते हैं, लेकिन ध्यान रखें महिलाएं शंख को ना बजाएं। शुक्रवार के दिन धन में वृद्धि के लिए धन की देवी maa laxmi और धनाध्यक्ष कुबेर जी के यंत्र रख उनकी पूजा भी करना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से धन में वृद्धि तो होती ही है, साथ ही सारी इच्छाएं भी पूरी हो जाती हैं। maa laxmi जी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार के दिन सफेद रंग की वस्तुओं का दान करना भी बहुत शुभ माना जाता है। पति की लंबी आयु के लिए और सौभाग्य में वृद्धि के लिए शुक्रवार के दिन सुहागन महिलाओं को श्रृंगार का सामान maa laxmi जी को अर्पित करना चाहिए। इसके पश्चात आप यह सामान किसी सुहागन ब्राह्मणी को दे सकते हैं। ऐसा करने से maa laxmi जी की कृपा से सौभाग्य में वृद्धि होती है, पति की आयु लंबी होती है, साथ ही पति को कोई रोग होता है तो वह भी जल्द ही ठीक हो जाता है। दोस्तों, शुक्रवार के दिन इन कार्यों को करने के साथ ही आप कुछ बातों का भी विशेष ध्यान रखें।
शुक्रवार के दिन घर की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। माना जाता है जिस जगह साफ सफाई नहीं होती वहां maa laxmi का वास नहीं होता। साथ ही इस दिन भूल कर भी लड़ाई झगड़े ना करें। वैसे तो कोई भी व्यक्ति कभी भी लड़ाई झगड़े नहीं करना चाहता है और अचानक मजबूरी में लड़ाई झगड़े हो ही जाते हैं, लेकिन शुक्रवार के दिन आपको इनका विशेष ध्यान रखना चाहिए कि शुक्रवार के दिन भूल कर भी ना तो किसी से लड़ाई झगड़ा वाद विवाद करें और ना ही मन में किसी के लिए बुरे विचार लाएं। साथ ही maa laxmi को प्रसन्न करने के लिए सदैव महिलाओं स्त्रियों का सम्मान हमेशा करना चाहिए, चाहे आपके घर की महिलाएं हैं या फिर घर से बाहर कोई महिला हो, सभी का सम्मान अवश्य ही करें। माना जाता है जो व्यक्ति महिलाओं का सम्मान नहीं करता, maa laxmi की कृपा कभी भी उसे प्राप्त नहीं होती। इसलिए आप चाहते हैं कि आपके ऊपर maa laxmi की कृपा सदैव बनी रहे तो आप सदैव इन बातों का ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.